असलाम लेकुम वेलकम टू नाजियस विलोग कैसे हैं आप सब लोग उमीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक और फिट पार्ड होंगे मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आप सुनाएं कि आप सब करमजान कैसा जा रहा है तो जी आज की जो मेरी रेसिपी है वो मंगोच के सालन की है बहुत से बहुत असान यसे की है और अकसर लोगों ने ट्राइब की होगी तो रेसिपी शुरू करते हैं और बहुत एजी है रेसिपी शुरू करते हैं इसमें जो है हमें मूंग और मसूर की डाल चाहिए दोनों बिल्कुल एक्वल होनी चाहिए मैंने आदा के लिए पानी में भीग होती है अब एक घंडे पानी में भीगा रहेगी और इसमें हम जो है एक टीस्पून लाल मिर्ज एक टीस्पून नमक और चुटकी जो है वो हम मीठे सोड़े की लेंगे ठीक है एक घंडे बाद जब यह दाल थोड़ी सी फूल भी जाएगी और इसमे नहीं लेना बहुत ज़र्दा मतब नदधा थिक होनी चाहिए न Näजदा थिन होनी चाहिए दोनों मतब नॉर्मल होनी चाहिए जैसे हम बेसन के लिए बेसन जिसन को फेंटे हैं आलू के पकोड़ों के लिए बिल्कुल उसी तरह का जो है इसका बेटर होना चाहिए यह देख लिए आप बिल्कुल सौफ सा बेटर बन गया अब हमने इसमें जो तीनों चीजें हैं वो मिक्स करनी हैं अगर आप चाहते हैं तो ग्राइंट करते वक्त ही यह चीजें डालने यह ठीज़र बाद में इस तरह जो इस इस तरह जो यह वो ग्राइंट इना और तो ग्रेवी के लिए मैन एक धिए तो तो बीक्क मासाल जीना मक और धनिया पिसवाद हैं जो के अम सालन इसके लिए हमें सबसे पहले हम ने ओयली है अब स्वरभा बना रही हुँ ग्रेवी बना तो इसमें उसको मैं जो हूं ब्राउन करूंगý ब्राउन सा और उसके बाद हम इसको ग्राइड कर लेंगे जैसे के अब ग्रेवी बनाने के लिए अभ देखिए इस तरह से हमनेसकर लिये अब में इसको मुझें इसको जाएंड कर लूँगी साथ में टेमाटर भी जाएंड कर लोगी और मिज्ट कर लोगी और एक टेमाटर और पाय स मन India āष्ड कर लिये में घैया है अब इस स्टेज पे जिडर सारा मसाला गराइंड हो ग हैं अब हमने इसको फूलने और साथ ही मैंने जो है ना और घरने के लिए रख दी है जिसमे मैं मंगोचिया मनाओ हूँ जब ऑूल गरम हो चाहे का ना फिर इसमें यह सार जाकि यह बढ़ी हो जाएंगी यह देख लेंगे मैं थोड़ एक चमच में लेती हूं और उसको तीन दफ़ा जो है वो उसको कर देती हूं ताकि वो छोटी चोटी सी बढ़े बस इसको हमने थोड़ा सब गोल्डन गरना है और अलग प्लेट में निकाल लेना है और यहां जो जो है यह भुन गया है और मैंने काफी जादा जो है यह मंगोचिया मना के रख लिए अलग प्लेट में अब जब जैसी मसाला यह भुना है ना तो मैंने इसमें एक ग्लास के करीब जो है वो पानी डाल दिया है आप अपनी जरूरत के मताबिक जतना पानी चाहते हैं डाल क्योंके यह पानी थोड़े देर बाद जब मंगोचिया डालते है ना तो सालन जो है वो गाड़ा हो जाता है अब मैं इसको जड़ा ढ़के रख दूगी ताकि इसमें एक उबाल आ जाए खौल आ जाए तो फिर हम इसमें मंगोचिया डालेंगे अच्छा जब हम सालन को करके रखेंगे और इसमें एक बॉइल आ जाएगा तो उस स्टेज पे आप थोड़ा सा सालन एक बाउल में अलग से भी निकाल के रख सकते हैं क्योंके अब इस स्टेज पे मंगोचिया डालने से पहले क्योंके मंगोचिया आप सालन जो है वो चूस लेती हैं तो सर्फ करत करते हैं बहुत दीमी आँच पे अब दो मिनट बाद मैंने इसको ठकन उठाए इसमें हरी मिच्जें हरा धनिया डाला है और मैं आँच अब बंद कर दूंगी इसको ठकने रख दूंगी थोड़ी देर बाद आप देखेंगा पांच मिनट बाद इसका सालन जो है वो गाड पीजेगा नेक्स वीडियो में आपसे फिर मुलकात होगी तब तक के लिए अपना बहुत खयार रखिएगा